हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube channel tech boy Mukesh में। दोस्तों आज के वीडियो में हम चलिए जान लेते हैं आप अपने Oppo F19 के फ़ोन में स्मार्ट कॉल सेटिंग को अच्छी तरीके से यूज कैसे करेंगे और उसे ऑन कैसे करेंगे। तो दोस्तों मैंने इस फ़ोन में बताया हुआ है आपको अपने Oppo F19 के फ़ोन में किस तरीके से स्मार्ट कॉल सेटिंग का यूज़ करना है और कैसे कैसे उसे अनेबल करना है। तो चलिए बिना देर किए आपको लेके चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर।
तो फाइनली दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हम आ चुके हैं Oppo F19 के मोबाइल स्क्रीन पे। यहाँ पे जो है स्मार्ट कॉल सेटिंग का यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन करना होगा। दोस्तों सेटिंग को ओपन करने के बाद आप लोग को स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ऑप्शन स्मार्ट एंड कन्वेंशन का ऑप्शन, सिंपली क्लिक करके आपको यहाँ पे मिल जाता है गेचर एंड मोशन का ऑप्शन, सिंपली क्लिक करना है। दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद आपको मिलता है स्मार्ट कॉल का ऑप्शन, सिंपली इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद auto answer when near to ear वाला ऑप्शन, जो सबसे पहला ऑप्शन, अगर आप इसे ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन में कोई भी कॉल आती है तो आप अपने फ़ोन के अपने कान के पास ले जाते हैं, ऑटोमेटिक आंसर उस फ़ोन का उठ जाता है। ओके, और दोस्तों इसके बाद दूसरा जो है ऑप्शन, अगर आप इसे ऑन कर देते हैं तो आप अपने फ़ोन में अगर हैंड फ्री करके बात कर रहे होते हैं तो उस समय अगर आप अपने फ़ोन को अपने कान के पास ले जाते हैं तो ऑटोमेटिक हैंड फ्री मोड से फ़ोन आपका हट जाता है, यानी कि स्पीकर मोड से हट जाता है। इसके बाद आप देख लेते हैं तीसरा जो ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन जो है flip to mute incoming calls. दोस्तों अगर आप इस ऑप्शन को, लास्ट वाले ऑप्शन को ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन में जब भी कोई कॉल आती है तो उसको म्यूट करने के लिए आपको अपना फ़ोन जो उल्टा करके रख देना होता है, यानी कि flip to mute incoming call. दोस्तों अगर आपका फ़ोन का डिस्प्ले ऊपर है तो नीचे कर दीजिए, नीचे है तो ऊपर कर दीजिए, यानी कि आपको अपना फ़ोन उल्टा कर देना है, आपकी कॉल म्यूट हो जाएगी। ओके दोस्तों, तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने फ़ोन में स्मार्ट कॉल सेटिंग का यूज अच्छी तरीके से कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर हमारी वीडियो पसंद आए, वीडियो को एक लाइक करना, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।